जे मैंसे की दोस्तों, आज की सुरगी बनना का भाग हमने लिया है यशाया की पुस्तक, उसका तीस्वा अध्याय और उसका बीस्वा पद वचन कहता है यद्दपी, प्रभू ने तुम्हें कश्ट की रोटी और दुख का जल दिया फिर भी तुम्हारा शिक्षक अधिक समय तक छिपाना रहेगा, परन्तों तुम अपनी आखों से अपने शिक्षक को देखोगे, धन्यवाद पिता परमेशर, वाकरी तुम्हें तुम्हें सरजा है, तुम्हें हमें समारा है, तुम्हें हमें अपनी मा के कोक से निकाला है, त तु ही जानता है हमारे अंदर कौन से वर्दान है तु हमें जानता है अच्छी तरीके से इसलिए परमेशर तु हमारे जीवन में जो भी कारे करता है उसके लिए धन्यवाद परमेशर क्योंकि उची समय पर तु हमें उठाता है उची समय पर तु हमें बनाता है और तु ही हम चुनता है हम तुझे नहीं चुनते हैं तु ही हमें चुनता है और चुनकर निफ्ट करता है इसलिए हम धन्यवाद देते हैं तेरे बवित समर्थी नाम के लिए प्रभू तु अंधिराला है प्रभू हम बहुत आशीशित हैं कि हम तेरे बच्चे हैं हम तेरे चेले हैं हम त रुक का जल दिया है जो कश्ट आप मैसूस करते हैं कभी-kभी आप आराम की जिन्दगी बिताते हैं कभी-kभी आप आराम से अपनी सिविकाई को करते हैं लेकिन एक कश्ट आता है आपके साधन पूरे नहीं होते हैं जो चीज आपको मिल रही होती है अचानक वो रुख जाती है लेकि धन्यवाद परमेशर का क्योंकि परमेशर आपको बना रहा है परमेशर शिक्षक के रूप में आपको एक नए रूप दे रहा है परमेशर एक नए मौसम को आपके जीवन में लेके आ रहा है पुराने मौसम से नए मौसम में आपको लेके जाला मेरे भाई ये बदलाब जरूरी है ये बदलाब जरूरी है क्योंकि अगर कष्ट की रोटी परमेश्वर दे रहा है तो धन्यवाद उस रोटी में सैयम है उस रोटी में दर्टा है उस रोटी में धीरज है हमारा विश्वास अटूट रहे हमारा विश्वास पूरी तरीके से सुरक्षित रहे हमारे अंदर और हम दृता के साथ परमेशर के राज्य में बढ़ते जाएं जा कोई भी इस्तिती हो हम जीवन में सैयम हम जीवन में दृता और हम जीवन में विज़ई हाचिल करते जाएं क्योंकि परमेश्वर एक शिक्षक के रूप में हमारे साथ है दोस्तों बदलाब जरूरी है एक बच्चा जब अपनी मा की कोक में होता है वो बहुत ही आराम से अपनी जिन्दगी गुजार रहा होता है अगर आप महसूस करें और देखें महसूस करें आखें आखें बंद करके बच्चा अपनी मा की कोक में होता है लेकिन जब समय आता है जब उसका मौसम बदलने वाला होता है परमेश्र उसे मा की कोक से बाहर निकालता है लेकिन बच्चा नहीं चाहता है बच्चा नहीं चाहता है कि वो अपनी मा की कोक से निकले वो अराम की सिंदगी बिता रहा है वो नहीं चाहता है वो नहीं चाहता है उस बढ़लाव को वो नहीं चाहता है उसलिए जैसे वो बाहर आता है वो रोता है वो बच्चा रोता है बतलाब नहीं चाहता है वो देखता एक नए संसार में कौन है किसके पास में आ गया कहां आ गया किस अंजान दिशा में आ गया किस अंजान जगा में आ गया कौन सा मौसम मेरे अंदर आ गया हलेलुया लेकिन जैसे बच बच्चा बड़ा होता है मा का दूद पीता है और मा समय बदलता है मौसम बदलता है और मा अपना दूद छोड़ा कर उसको चम्मट से दूद पिलाती है बच्चे को पसंद नहीं है वो रोता है वो रोता है उसके बाद बच्चे को आदी करती है कि वो गिलास में दूद पिलाती है बच्चा उसे भी नहीं चाहता है बदलाब इनसान को पसंद नहीं है मेरे भाई लेकिन परमेश्वर चाहता है कि आपके जीवन में बदलाब हो क्योंकि आप उस संसार से आये हैं पर शैतान था लेकिन अब आप परमेश्वर के संसार में जा रहे हैं जहां पर स्वर्ग है जहां पर जोदी है जहां पर परमेश्वर है जहां पर स्वर्ग दूत है और परमेश्वर चाहता है आपके रूप को बदलना परमेश्वर चाहता है आपके विचारों को बदलना प परमिशर चाहता है आपको सयम देना, परमिशर आपको अपने अनरूप बनाना चाहता है, इसलिए इसलिए इशु मसी ने पत्रस के लिए प्राथना की थे, उससे कहाता कि पत्रस हंतिम समय है, मैंने तरह प्राथना की है, शैतान ने ग्यहूं की तरह छटकने के लिए तुझ को और शक्ति शाली बना दे, सामर्स से भड़ दे, पत्रस और मैच्चूर हो जाए, हाललुया, तीन मार्जा उसने हिंकार किया, उसके बाद उसकी मैच्चूर्टी बड़ी, उसके बाद उसका दाई तो बढ़ा, उसके बाद उसका बोज बढ़ा, उसके बाद उसका परमेश जील में आये इशु मसी ने कहा कि क्या तुम उस्से प्यार करता है येस पत्रस ने कहा मैं प्यार करता हूँ प्रमेशन आप से तु एक चरवा बनकर मेरी भीडों को संभाल मेरी भीडों को पाल मेरी भीडों की देखमाल कर लेकिन पत्रस को ईश्यू मसी ने बताया कि ये शिक्षा है मैं तुझे शिक्षा दे रहा हूँ मेरे बच्चे मैं तुझे दुख की रोटी दे रहा हूँ मैं तुझे ऐसा प्याला दे रहा हूँ जिसको तुझे पीना है क्योंकि तेरी मौत कुरूस पर होगी तेरी मौत दर्दनाक होगी हलेलुया प्रेहसलोड वो हमारा शिक्षक है वो हमें बताता है कि जब हम अपने क्रूस को लेके चलते हैं इस धर्टी पर तो हमारे लिए जीवन बिताना इस धर्टी पर संसार पर बिताना मुश्किल होगा लेकिन पर्मेशर हमारे साथ होगा वो बदलाब जरूरी है एक मसी के लिए ऐसा बदलाब जरूरी है कई रिष्टे आएंगे जो आपको रोकेंगे कई विचार आएंगे जो आपको रोकेंगे कई भावनाएं आएंगे जो आपको रोकेंगे लेकिन नहीं हमें परमेश्वर का क्रूस इठा कर चलना है क्योंकि परमेश्वर हमारा शिक्षक है और परमेश्वर यही चाहता है कि हमारा मौसम बदले हम उस नए मौसम में विश्वास के संग कदम बढ़ाते हुए चले और परमेशर के साथ विजय पताका को हासल करें विजय को हासल करें जो परमेशर हमें देना चाहता है आईए दोस्तों हम धन्यवाद देते हैं कि परमेशर एक शिक्षक के रूप में हमें ताड़ना देता है परमेशर हम पर दया करता है परमेशर हम पर अनुभराय करता है और परमेशर हमें उचा उठा कर विज़ई बनाता है हाई धन्यवाद देतें पिता परमेशर तेरे पवितन समर्थी नाम में अद्बुश शिफा है धन्यवाद सुनने वाले हर भाई भेन के लिए आशीर सुकर संगाई मांगतें धन्यवाद देतें प्रात्रा आपने सुनी को बूल की एमेन